हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कक्षा आठ की Worksheet No 9, जो कि 18 अगस्त 2021 की worksheet है और आज का विषय है Hindi. तो चलिए हम अपनी worksheet को स्टार्ट करते हैं। प्यारे बच्चों, आज हम आपकी पाठ्य पुस्तक वसंत से पाठ लाख की चूड़ियाँ, जिसके लेखक कामतानाथ हैं, का चौथा भाग पढ़ेंगे। कहानी को आप एक बार में ही अपनी पुस्तक से पूरी भी पढ़ सकते हैं। तो देखिए, हम कहानी का अगला हिस्सा यहाँ पे पढ़ेंगे। मैं बहुधा हर गर्मी की छुट्टी में अपने मामा के यहाँ चला जाता और एक आध महीने वहाँ रहकर स्कूल खुलने के समय तक वापस आ जाता, परंतु दो तीन बार ही मैं अपने मामा के यहाँ गया होऊंगा, तभी मेरे पिता की एक दूर के शहर में बदली हो गई और एक लंबी अवधि तक मैं अपने मामा के गांव ना जा सका। तब लगभग आठ दस वर्षों के बाद जब मैं वहाँ गया तो इतना बड़ा हो चुका था कि लाख की गोलियों में मेरी रुचि नहीं रह गई थी। अतः गांव में होते हुए भी कई दिनों तक मुझे बदलू का ध्यान ना आया। इस बीच मैंने देखा कि गांव में लगभग सभी स्त्रियां कांच की चूड़ियां पहने हैं। विरले ही हाथों में मैंने लाख की चूड़ियां देखी। तब एक दिन सहसा मुझे बदलू का ध्यान हो आया। बात यह हुई कि बरसात में मेरे मामा की छोटी लड़की आंगन में फिसल कर गिर पड़ी और उसके हाथ की कांच की चूड़ी टूटकर उसकी कलाई में घुस गई और उससे खून बहने लगा। मेरे मामा उस समय घर पर ना थे, मुझे ही उसकी मरहम पट्टी करनी पड़ी। तभी सहसा मुझे बदलू का ध्यान हो आया और मैंने सोचा कि उससे मिल आऊं। अतः शाम को मैं घूमते घूमते उसके घर चला गया। बदलू वहीं चबूतरे पर नीम के नीचे एक खाट पर लेटा था। नमस्ते बदलू काका, मैंने कहा। नमस्ते भैया, उसने मेरी नमस्ते का उत्तर दिया और उठकर खाट पर बैठ गया, परंतु उसने मुझे पहचाना नहीं और देर तक मेरी ओर निहारता रहा। मैं हूँ जनार्दन काका, उसके पास से गोलियाँ बनवाकर ले जाता था, आपके पास से गोलियाँ बनवाकर ले जाता था। मैंने अपना परिचय दिया। बदलू फिर भी चुप रहा, मानो वह अपने स्मृति पटल पर अतीत के चित्र उतार रहा हो। और तब वह एकदम बोल उठा, आओ आओ लला बैठो, बहुत दिन बहुत दिन बाद गांव आए। आगे देखिए बता रखा है कि आशा है कि कहानी के इस भाग को पढ़कर आपको मज़ा आया होगा। आइए इस भाग पर आधारित कुछ वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के उत्तर खोजने की कोशिश करते हैं। पहला प्रश्न है, लेखक गर्मी की छुट्टी में कहाँ जाता था? तो लेखक अपने मामा के यहाँ जाता था। इसका ऑप्शन होगा फोर्थ ऑप्शन। दूसरा प्रश्न है, बहुत दिनों बाद मामा के यहाँ जाने पर लेखक को किस चीज़ की बनी चूड़ियाँ बहुतायत में दिखीं? तो वो थी कांच की चूड़ियाँ। और तीसरा है, लेखक बदलू को अपनी याद दिलाते हुए अपना क्या नाम बताता है? तो लेखक बताता है कि उसका नाम है जनार्दन। ठीक है। चौथा प्रश्न है, लाख की गोलियों में लेखक को रुचि क्यों नहीं रह गई थी? तो इसका उत्तर होगा क्योंकि लेखक अब बड़ा हो चुका था। क्योंकि लेखक बड़ा हो चुका था इसलिए अब उसे लाख की गोलियों में कोई भी रुचि नहीं रह गई थी। पांचवा प्रश्न है, आपके विचार से गांव की औरतों ने लाख की चूड़ियों की बजाय कांच की चूड़ियां पहनना क्यों शुरू किया होगा? तो पांचवें प्रश्न का उत्तर है कि मेरे विचार से अब कांच की चूड़ियों का चलन हो गया होगा, क्योंकि अब ज़्यादातर कांच की चूड़ियाँ लोग पसंद करने लग गए होंगे और इस वजह से ज़्यादातर लोग कांच की चूड़ियाँ पहनने लग गए थे। ठीक है। अब इसके बाद देखिए एक और इन्होंने छठा प्रश्न यहाँ पे दे रखा है कि आप किसी ऐसे व्यक्ति से मुलाकात का उदाहरण दीजिए जिससे आप बहुत दिनों बाद मिल रहे हों और वह आपको अच्छी प्रकार पहचान नहीं पा रहे हों, तब आपकी क्या प्रतिक्रिया रही होगी। तो ऐसा अगर आपको कभी एक्सपीरियंस हुआ है कि आपने किसी को याद दिलाने की कोशिश की है कि आप कौन हैं और सामने वाला इंसान आपको नहीं पहचान रहा है, तो आपने क्या किया, कैसे उसे याद दिलाया, क्या रिएक्शन रहा आपका, तो वो चीज़ आप यहाँ पे लिख देंगे। तो I hope ये worksheet अब आपको अच्छे से समझ में आ चुकी होगी। Thank you.